YouTube पे ऐसे पांच अपडेट्स आए हुए हैं जिनको जानकर के आपको बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी। अगर आप नए यूट्यूबर हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है। और लास्ट वाला अपडेट जो है वो अच्छा है या बुरा है वो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि आप लोग ऑडियंस हो और आप लोग यूट्यूबर बनना चाहते हो तो यहाँ पर आपकी राय बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, हमारे लिए भी और यूट्यूब के लिए भी। पहला अपडेट है दोस्तों कि आप आपसे अब से आप अपने यूट्यूब का जो हैंडल है वो अपने मर्जी के हिसाब से आप रख सकते हैं। हिंदी, इंग्लिश, बंगाली, तमिल, तेलुगु, कर्नाटक, किसी भी लैंग्वेज में अगर आप रखना चाहते हो अपने हिसाब से तो उसको आप चेंज कर सकते हो। इससे होगा क्या, इससे आपका बेनिफिट क्या है वो भी जान लीजिए कि आप अपने हैंडल को जब अपने मुताबिक आप जब कस्टमाइज करोगे तो उसको आप बड़े आसानी से किसी को भी शेयर कर सकते हो। अब इससे क्या होगा ना कि इससे आपके चैनल पर सब्सक्राइबर बढ़ने की जो संभावना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी, व्यूज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और जैसे मान लीजिए मेरे चैनल का नाम है Active Rahul, तो मैं अपने चैनल को एकदम ईजी तरीके से कस्टमाइज कर सकता हूँ। हो सकता है कि आप लोग जब चैनल बनाते हो तो आप जब चैनल बनाते हो तो जब कस्टमाइज करने लगते हो अपने हैंडल का तो वो हैंडल मिलता नहीं। तो अब से क्या कर सकते हो कि आप हिंदी में भी अपने चैनल का जो है हैंडल उसे कस्टमाइज कर सकते हो और किसी को भी आप शेयर कर सकते हो, जिससे कि आपका जो चैनल है वो काफ़ी रुचिकर हो जाता है लोगों के लिए। ठीक है, जब अपने नहीं तो उसमें एट the rate handle ये सब बहुत सारी चीज़ें लगा देते हो, अराना फराना ढिमकाना, तो आप इजी तरीके से आप कस्टमाइज करके अपने हैंडल को बना सकते हो और लोगों को शेयर कर सकते हो कि ये देखो मेरा चैनल ये है। ठीक है, इससे प्रभाव अच्छा पड़ता है। ठीक है, प्रभाव अच्छा पड़ता है। चलिए दूसरे अपडेट के ऊपर में चलते हैं। जो दूसरा अपडेट है दोस्तों वो है कि YouTube चैनल का जो अब अब से क्या कर सकते हो कि अब आप अपने YouTube चैनल का क्यूआर कोड भेज सकते हो। जैसे पेमेंट लेने के लिए आप अपना क्यूआर कोड भेजते हो ना कि ये लो ये मेरा क्यूआर कोड है, स्कैन करके पेमेंट कर दो। उसी तरीके से अब आप क्या कर सकते हो, किसी को WhatsApp कर सकते हो, किसी को किसी को भी शेयर कर सकते हो कि ये लो ये क्यूआर कोड है मेरा, स्कैन कर लो, मेरा यूट्यूब इसमें आ जाएगा। ठीक है, लिंक आपको टाइप नहीं करना पड़ेगा, अपने वीडियो का लिंक आपको नहीं भेजना पड़ेगा, क्यूआर कोड लो भैया शेयर कर दो। ठीक है, क्यूआर कोड स्कैन कर लो, मेरा यूट्यूब चैनल आ जाएगा। किसी के दीवार पे चिपका दो, ये क्यूआर कोड है। कहीं अगर आप काम कर रहे हो, दुकान पे काम कर रहे हो, तो अपने क्यूआर कोड के बगल में अपने जो कैश वाला क्यूआर कोड है, फोन पे गूगल पे क्यूआर कोड के बगल में अपना यूट्यूब का चैनल का क्यूआर कोड लगा दो, तो इससे आपका प्रमोशन भी होता रहेगा। यानी कि अब आप अपने यूट्यूब चैनल को और तेजी से प्रमोट कर सकते हो क्यूआर कोड लगा करके। ठीक है, अपने मोबाइल के कवर के पीछे क्यूआर कोड लगा लो। ठीक है, ये मेरा यूट्यूब चैनल है, लोग स्कैन करेंगे आपके यूट्यूब चैनल तक पहुंच जाएंगे। तो ये मुझे बहुत बढ़िया लगा है। मैं तो क्या करूंगा यार, मेरे दिमाग में बहुत अजीब तरीके से आइडियाज आ रहे हैं, उसको मैं एग्जीक्यूट करने वाला हूं, क्यूआर कोड बना करके अपने यूट्यूब चैनल को प्रमोट करूंगा बड़े आसान तरीके से। ठीक है, स्कैन करो और यूट्यूब चैनल पे मेरे आ जाओ। तो इससे अब यूट्यूब चैनल काफ़ी, अगर आपके दिमाग में क्रिएटिविटी होगी ना तो बड़े तेज़ी से आप इसे बूस्ट कर सकते हो और आपका चैनल बहुत तेज़ी से ग्रो होगा। ठीक है, अभी तीसरा जो अपडेट आया हुआ है, तीसरे अपडेट के पास में चलते हैं। तीसरा अपडेट आया हुआ है कि जब आप अपने यूट्यूब पे थंबनेल लगाते हो, आप जाकर के गूगल के क्रोम में जब जाकर के देखोगे तो तीन थंबनेल लगाने का ऑप्शन मिलता है। आपको पता है, आप एक ही थंबनेल लगाते हो आए आज तक, मैं भी एक ही लगाता हूँ, लेकिन तीन थंबनेल लगाने का ऑप्शन मिलता है। तो वो जो थंबनेल होता है ना, यूट्यूब डिसाइड करता है कि थंबनेल के सीटीआर के हिसाब से आपके वीडियो का ग्रोथ करता था।
लेकिन अभी क्या है, YouTube का एल्गोरिदम चेंज हो गया है और अभी जो है, अभी थंबनेल डिसाइड होगा, थंबनेल का डिसाइड होगा आपके वीडियो के ऑडियंस रिटेंशन से, यानी कि जिस वीडियो पे सबसे ज़्यादा ऑडियंस एवरेज वॉच टाइम मिल रहा है, वॉच टाइम जिस पे ज़्यादा मिल रहा है, उस वीडियो का थंबनेल सबसे बेस्ट माना जाएगा, ठीक है। YouTube इस चीज़ के जो है अभी मॉडिफिकेशन कर रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। जिस वीडियो पे सबसे ज़्यादा व्यूज, थंबनेल वही सबसे ज़्यादा बेस्ट, उसका सीटीआर उसी पे हिसाब से डिसाइड किया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो चौथा अपडेट आया हुआ है दोस्तों, वो ये है कि आपके जो YouTube के Yt Studio है वहां पर एक अर्निंग वाला ऑप्शन है, वहां पर अर्निंग सारा दिखता था और अर्निंग कितना दिखता था, डॉलर में दिखता था। जितने भी अर्निंग आए, जैसे मान लीजिए मेरे YouTube चैनल का यहाँ पर अर्निंग आप देखोगे तो डॉलर में दिख रहा है। अभी क्या कर सकते हो कि अभी यहाँ पर आपका हिंदी में भी दिखेगा, मतलब आईएनआर में भी दिखेगा, जिस करेंसी में आप देखना चाहते हो उस करेंसी में आपको दिखेगा और पूरा फाइनलाइज दिखेगा कि टैक्स कट के कितना आपको मिलेगा आपके बैंक अकाउंट में, सब चीज दिखेगा। पहले क्या था कि आपका पैसा जो है वो गूगल क्या करता था, बैंक में ट्रांसफर कर देता था, तो ट्रांसफर करने के बाद जो भी कट पिट की आपको मिलता था वो, लेकिन अभी पूरा फाइनलाइज मिलेगा कि आपका कितना परसेंट टैक्स करके आपके बैंक अकाउंट में कितना जाएगा, ठीक है। तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा है, स्पेशली मुझे बहुत अच्छा लगा। आपका भी जब यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो गया तो आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। अब यहाँ पर पांचवा जो अपडेट है वो मुझे थोड़ा सा बेकार लगा। अब पांचवें अपडेट्स के बारे में आपको थोड़ा सा बताना है, क्योंकि पांचवें अपडेट में जो आया हुआ है मैं आपको थोड़ा सा बता रहा हूं कि उस अपडेट से आपका वॉच टाइम कम हो सकता है, ठीक है। ये YouTube को नहीं करना चाहिए था और कमेंट करके आपको जरूर बताना है कि यार ये अपडेट चाहिए कि नहीं चाहिए। अभी जैसे आप मेरी वीडियो देख रहे हो या मान लीजिए आप अपनी वीडियो को YouTube पे अपलोड करते हो, तो आप क्या चाहते हो कि मेरी वीडियो को लोग पूरा देखें, स्किप कर करके ना देखें, क्योंकि स्किप करेंगे तो आपको कम वॉच टाइम मिलेगा और आपकी वीडियो का जो है ऑडियंस रिटेंशन डाउन हो जाएगा, ठीक है। YouTube किस हिसाब से सोचता है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। एक तरफ वो एवरेज वीडियो ड्यूरेशन बढ़ाने की बात कर रहा है कि आप अपने वीडियो में ज़्यादा वॉच टाइम लाओ, आपकी वीडियो पे ज़्यादा Video Viral होगी, और दूसरी तरफ है ऐसा अपडेट ला करके सबको मतलब दुविधा में डाल रहा है, तो नए यूट्यूबर ग्रो कैसे करेंगे। पांचवा अपडेट ये है कि जैसे मान लीजिए आपने वीडियो अपलोड किया पांच मिनट की, अब पांच मिनट में तो जाहिर सी बात है कि पांच मिनट की वीडियो में हर पॉइंट जो है वो सबसे बेस्ट तो नहीं हो सकता। पांच मिनट में कोई ऐसा पॉइंट होगा, कोई ऐसा आ, मिनट होगा पांच मिनट वाले में कि जिसमें आपकी वीडियो सबसे ज़्यादा अच्छी होगी, तो वहां पर लोग देखेंगे, उस वीडियो को ज़्यादा टाइम तक लोग देखेंगे। तो अभी क्या है कि आपके वीडियो को कोई भी डबल टैप करके उस पॉइंट तक जा सकता है। मान लीजिए पांच मिनट की वीडियो आपने बनाया हुआ है तो ढाई मिनट के बाद से आपने वीडियो में कुछ अच्छा बताना शुरू किया है। समझ में आ रही बात? सिंपल तरीके से समझ लीजिए। तो अब क्या होगा कि कोई भी टैप करेगा ना, पहले क्या करता था कि टैप ऐसे करते थे तो 10 सेकंड आगे बढ़ता था। अभी क्या है कि जब भी कोई डबल टैप करेगा तो वो उसी पॉइंट पे पहुंच जाएगा जहां पे वीडियो का मेन पार्ट है। यानी कि सारी चीजें जो भी बताई रहती हैं वो नहीं समझेगा, उसी पॉइंट पे चला जाएगा, वो वीडियो देख करके चला जाएगा और बाद बाकी वीडियो स्किप कर देगा। तो इसे वॉच टाइम मिलेगा कहाँ से, ठीक है, और वीडियो की पूरी नॉलेज भी नहीं मिल पाएगी। तो ये मुझे लगता है कि YouTube जो है इस अपडेट को थोड़ा सा, भैया मैं आपसे भी बोलना चाहता हूँ, YouTube इसको थोड़ा सा ना फाइनलाइज कस्टमाइज करो और ऑडियंस के लिए अपडेट दो, अपने लिए अपडेट मत दो, ऑडियंस के लिए अपडेट दो, क्योंकि ऑडियंस से ही आप पैसा कमाते हो। ऑडियंस का Channel Monetize होगा, यानी कि मेरा Channel Monetize होगा तो मेरे चैनल से YouTube को पैसा जा रहा है, आपका Channel Monetize होगा तो आपके चैनल से भी YouTube को पैसा मिल रहा है। तो जब वीडियो का पूरा वॉच टाइम ही नहीं मिलेगा तो वीडियो पूरा अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं करेगी। पांच मिनट की वीडियो बनाए हुए ढाई मिनट किसी ने स्किप कर दिया, ढाई दो मिनट देखा तो क्या फायदा रहा। तो ये पांचों कमेंट है, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। आपको ये कमेंट्स कैसे लगे, कौन सा कमेंट आपको सबसे ज्यादा अच्छा लगा, नीचे कमेंट करके आपको बताना है। आपका कमेंट हमारे लिए सबसे ज्यादा अनिवार्य है, सबसे ज्यादा सर्वोपरि है। और अगर आप कमेंट अच्छा करते हो तो आपके कमेंट को हाईलाइट भी किया जाएगा कम्युनिटी पोस्ट में, ठीक है। वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो। अगली वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली।